एपिसोड की शुरुआत होती है गेराल देखता है यनिफर और सीरी टेलिपोर्ट हो चुकी है तब इने की जमीन पे और भी कुलम स्टेर को देखती है जो की सीरी की पावर से क्रैक हो चुका है गेराल नेने की से बोलता है कि वो उसे सिंटरा जाने के लिए एक पोर्टल खो को ढूंडने के चक्कर में इने रिंस ने मारा था यनिफर चालाक होती है और वो सीरी को घुमाने लगती है ताकि वो सीरी को सिंट्रा ले जा सके यनिफर कहती है किराल को जरूर रिंस के आदमियों ने किड्नेप कर लिया होगा और वो उसे सिंट्रा लेकर गए होंगे तो हम उसे बचाना होगा सीरी गिराल को बचाने के खातिक मान जाती है अब टीशिया विलफोड के साथ होती है ये दोनों आपस में प्यार करते थे वहीं सिंट्रा में निलवगाड आर्मी का जनरल फ्रिंजिला से कहता है कि एल्फ की आर्मी वाले आज ट्रेनिंग करने नहीं आए फ्रिंजिला कहती है वो जरूर बच्चे के पैदा होने का जशन मना रहे होंगे ये जनरल बहुती बुरा आदमी होता है यहाँ पे जनरल एक औरत को मार देता है ये सोच के कि वो उन पे जासूसी कर रही थी जबकि वो बेचारी वहाँ पे खाना ढून रही थी अब गेरा फ्रिंजिला के पास जाके शिकायत करती है कि उसके आदमी आज ट्रेनिंग पे नहीं आए तब फिलावेंडर बोलता है कि वो लोग निल्वगार्ड वालों के लिए बेकार में अपनी जान नहीं देंगे और तब फ्रेंचेसका कहती है कि वादों से ज्यादा फैमली इंप मंत्र बोल के वहां से गायब हो गई उस मंत्र में डेथलेस मदर का जिक्र हुआ था ये सुनके गिराड समझ जाता है कि येनिफर डेथलेस मदर के साथ काम कर रही है और सीरी को सेक्रिफाइस करेगी तब ही गिराड और जैसकीर यारपन नाम के एक ड्वाफ से मिलते हैं य ्चसे को पार करना होगा येनिफर डी को एक मंधर सिखाती है ताकी वह उस ब्रिज को सही कर दे सीरी वो मंतर करती है लेकिन उसकी आँखोंने लगता है तब ही वहां से टेलिपोर्ट होके नदी के दूसरी और आ जाते हैं जिनीफर सीरी से बहुत Prec होती है मेहीं टीशिया विलफोर्ट को सीरी के बारे में बताती है और उसे ट्रिस के पास लेके जाती है ट्रिस टीशिया पे नराज होती है कि वो सीरी वाली बात एक सीक्रिट थी अब डारा नाम के एल्फ को दिखाते हैं जो यह सिंट्रा में जासूसी कर रहा था वो एक आउल से बात करता है दरसल डारा डिक्ष्ट्रा नाम के आद्मी के लिए काम कर रहा था और ये ओल डिक्ष्ट्रा का ही था और अब डिक्ष्ट्रा प्रोडेनिया parlerा वैजिमीर से बोलता है कि उसने डारा के अलावा वैसे और भी जासूस बैठा रखे हैं। उधर सिंटरा में निलवगाड आर्मी का जनरल और कसीर फ्रिंजिला को जेल में बंद करने का प्लान बनाते है। फ्रिंजिला उन सब की बातें सुन लेती है और अपने जादू से उन सब को पेरलाइस कर देती है। फ्रिंजिला जन्रल और उसके आद्मियों को मार देती है और कसीर को धमकाती है कि अगर उसने फ्रिंजिला कर साथ नहीं दिया तो वो उसे भी मार देगी वहीं पे यनिफर और सीरी मोनोलिट के पास आते हैं सीरी यनिफर से कहती है उसी ने वहाँ पे मोनोलिट को डेस्ट्रोई किया था अब सीरी यनिफर को छूती है और उसे सारी सच्चाई पता चल जाती है कि येनिफर अपनी ताकत खो चुकी है और उसे सेक्रिफाइस करेगी येनिफर को अपनी गल्टी का एसास होता है तो वो सीरी को मनाती है लेकिन सीरी गुसा हो जाती है और अपनी पावर का इस्तमाल करती है तब ही जमीन में एक क्रेक आने लगता है और फिर ये क्रेक निलवगाड आर्मी के महल तक चला जाता है सारे सिपाई चौकनने हो जाते हैं और वहां मामले की जांच करने जाते हैं सिपाई यहां पे आके येनिफर और सीरी को गिरफतार करने लगते हैं तब ही गिराल्ट आ जाता है और सिपाई को अपनी तलवार से मारता है यारपेन और उसके आदमी भी सिपाईयों को मारने लगते हैं यारपेन का एक आदमी सिपाई का सिर काड़ देता है और वो जैसकीर के हाथ में जा गिरता है गिराल्ट आखरी बचे सिपाई को मार के काम ले जाए ताकि वो उसे मार सके उधर एक आदमी फ्रेंचेसका की बेटी को मार देता है ऐसा होते ही डेथलेस मदर अपनी जोपड़ी से आजाद हो जाती है दरसल डेथलेस मदर औरों के दुखों पे सर्वाइब करती थी गेराल तो येनिफर डेथलेस मदर के जोपड़ी के बार आते हैं गेराल देखता है डेथलेस मदर राक में बदल के बहाँ से जा चुकी है वो येनिफर को बताता है कि पुराने विचर्स ने डेथलेस मदर को इस जोपड़ी में कैद कर दिया था और जैसा की फ्रेंचेसका क बेटी की डेथ होगे थी उसके दुखों से डेथलेस मदर को इतनी ताकत मिली कि वो जोपड़ी से आजाद हो गई डेथलेस मदर राक में बदल चुकी होती है वो सीरी की बॉडी में घुश जाती है और सीरी की आखें चमकने लगती है डेटलेस मदर ने सीरी की बोड़ी को कंट्रोल कर लिया है